तो कॉंग्रिस के अपने अंदर ही इस फैसले का विरोध किया जा रहा है साहिर सी बात है कि अब विरोधी दल भी कॉंग्रिस पर निशाना साधेंगे बीजेपी ने कॉंग्रिस के इस फैसले पर हमला बोल दिया है स्मिर्थिरानी ने कहा कि कॉंग्रेस का राम विरोधी चहरा सामने आ गया है कॉंग्रेस पार्टी का प्रभु राम विरोधी चहरा राष्ट के सम्मोग प्रस्तुत हो चुका है यह अश्चर्य की बात नहीं कि सोन्या जी के नित्रित्तों में जिस पार्टी ने कोट में दस्तावेश दिया था कि भगवान राम का कोई अस्तित्तों नहीं उस कॉंग्रेस पार्टी के नेत्रित्तों ने उन्या अयोध्या धाम में राम मंदिर में प्रान प्रतिष्ठा के आमन कर्ण को ठुकराया मैं इतना ही कहूंगी कि इंडिया लाइंस ने सोन्या जी के नेत्रित्तों में कॉंग्रेस के नेत्रितों में बार बार सनातन धर्म की उपेक्षा की अपमानित किया और अब इंडी अलाइंस के नेताओं द्वारा प्राण प्रतिष्ठा के पुर्णे आमंत्रन को ठुकराना उनकी सनातन विरोधी सोच को दर्शाता है अब कॉंग्रेस नेताओं को राममंदर का नियोता 21 दिसंबर को ही मिल गया था लेकिन कॉंग्रेस का जवाब पूरे 20 दिन बाद आया कॉंग्रेस ने इंविटेशन ठुकराने के लिए पूरे 20 दिन का समय लिया 10 जनवरी को कॉंग्रेस ने राम मंदर के लिए निमंतरन को ठुकराया है तो ऐसे में सवाल उठता है कि आखिर कॉंग्रेस ने इतना समय क्यों लिया कॉंग्रेस का देरी से जवाब देने पर बीज़ेपी हमलावर है बीज़ेपी सांसत मनोज तिवारी ने भी इसको लेकर सवाल उठाए लोग कह रहे हैं कि देश और दुनिया अयोध्या और भगवान स्री राम मैं हो रहा है लेकिन इसी बीच में आखवर यह आ रही है कि कॉंग्रेस अध्यक्षा नहीं जा रही है प्राण प्रतिस्ठा में मल्यकार जुन खरगे नहीं जा रहे हैं सुन्या गांधी नहीं जा रही है और अधिर अजन चौधरी नहीं जा रहे हैं उन्होंने कहा कि बीजेपी और आरेसिस का कारिकरम है देखिए वो अपने नहीं जाने के लिए जो बहाना लेना चाहें ले सकते हैं लेकिन ये तो जनजन के हे राम शुवद गाटन कौन किस से करवा रहे है न्यास देश के प्रधान मंत्री जी से जिनको दूसरी बार देश ने भारी बहुमत से चुना और तीसरी बार चुनने के लिए तन मन धन से तयार है अगर उनको इस बात का दुख है कि चुना हुआ प्रधान मंत्री क्यों शुवद गाटन कर रहे हैं तो उसका तो हमारे पास कोई इलाज नहीं है और राम सिर्फ भाजपा के या आरिसेस के नहीं है मैं याद दिलाना चाहता हूँ मेरा एक गीत आने वाला है मैं आप से आद शेयर करूँगा सबके साथ शेयर करूँगा कि माशबरी की प्रभल प्रतिक्षा मरयादा के धाम जनजल के है राम जनजल के है राम जन जल के है राम, जन जल के है राम हिरदे से आके या जध्या देखो, मिलता है आराम जन जल के है राम, जन जन के है राम बीजेपी का एक एक नेता एक्षन में है, टार्गेट पर कॉंग्रेस है, अनुराग ठाकुर ने भी कॉंग्रेस पर हमला बोला है ये तो होना ही था कॉंग्रेस ने कभी अपने सैयोगियों के माध्यम से सनातन धरम को कुचलने की तो कभी सनातन धरम को खतम करने की बात के तो कभी कॉंग्रेस ने हिंदू अतंक बात की बात के ये कॉंग्रेस एक नहीं अनेक बार हिंदूों को नीचा दिखाने की बात तो क भी भगवान राम को कालपनिक कहने की बात करती हैं मैं इतना ही कहूंगा आज कॉंगरेस ने अगर प्रान प्रतिष्टा की समारों की बाइकौट किया है तो साफ दिखता है कि हिंदोस्तान की जनता भी आने वाले समय में इनका बाइकौट ही करने वाली है तो इस पर सिर्फ बीज़पी हमलावर नहीं है बलकि संतों के भी निशाने पर कॉंग्रेस आ गई है रामलला के मुखे पुचारी आचारे सतेंद्र दास ने भी कॉंग्रेस के नियोता छुकराने पर जबरदस्थ हमला बोला है अजार जी कॉंग्रेस की तरफ से साफ कर दिया गया है कि वो इसने मंतल को अस्विकार करते हैं यहां प्राण प्रतिश्चा भगवान राम की है रामलला की है और उस कांग्रेस पार्टी पहले सत्ता में आई सौतंत्रा जब दे समारा हुआ वो चाहती उसी समय इस समेशा कर समाधान कर देती और राम मंदिर बढ़ जाता है लेकिन उसने लटकाए रहा और नहीं किया कुछ बाद में जब भाजपा सरकार सत्ता में आई तो उसका जिग्यासा हुई और कहा कि भाई राम हमारे प्रभू राम की जो जन भूमी है इसमें पहले तो सम्झोधा की बार चली फिरंत में क्या हुआ कि धांचा भी गिर गया और उसके बाद में यह सरकार ने आज स्वाइम प्रधानमंति शिला पूजन भूम पूजन किये जहां पर आज भव्जी मंदिर बन करके त्यार हो जया है पर्थम तल बन गया सेथ बन बनता रहेगा और बाइस यह जन्मरी को राम लदा की प्रान प्रदिश्टा होके वहां अस्थापित हो जाएंगे और होता रहेगा और उससी संबंद में सबको निमंतर दिया गया है जो आएंगे आएंगे जो नहीं आएंगे को कोई बात नहीं है बात पार्टी के लिए करा रहा है जिसमें उनकी अपनी द्रिश्टी है हर विक्ति अपने द्रिश्टी से अपने नेतर से देखता है और उसी परकार के चस्मा लगा लेता है